क्या लॉकडाउन के दौरान कोई शॉपकीपर आपसे एमआरपी से ज्यादा प्राइस चार्ज कर रहा है? आज के शो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर कोई शॉपकीपर आपसे एमआरपी से ज्यादा पैसे चार्ज कर रहा है तो उसके अगेंस्ट आप क्या लीगल एक्शन ले सकते हो। और अगर आप ये शो लॉकडाउन के बाद देख रहे हैं तो भी रूल्स सेम ही रहेंगे। Stay tuned because it's a social platform, it's my stand, it's Indian Guardian. आप सभी को पता होगा कि लॉकडाउन के दौरान जो भी प्रॉब्लम्स इस देश में हुई उसमें से एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि कुछ शॉपकीपर्स जो दुकानदार हैं वो चीज़ों की ब्लैक मार्केटिंग करने लग गए थे। और आपने सुना भी होगा कि जो मेडिकल स्टोर्स हैं वो सैनिटाइजर्स और फेस मास्क को उसके एमआरपी से ज़्यादा में सेल कर रहे थे। सिचुएशन इतनी बिगड़ गई थी कि कुछ टाइम बाद इन दुकानदारों ने मास्क और सैनिटाइजर की जगह जो डेली रूटीन की चीज़ें होती हैं, खाने पीने का सामान जो पैक्ड आती हैं, उन चीज़ों को भी एमआरपी से ज़्यादा में सेल करना शुरू कर दिया था। और ये आदत इतनी जल्दी जाने वाली नहीं है। पॉइंट नंबर वन, अगर कोई भी शॉपकीपर आपसे एमआरपी से ज़्यादा चार्ज करता है तो आपको उसी टाइम उसकी वॉइस रिकॉर्ड करनी है या सबसे बेस्ट उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग कर लेनी है। या अगर आप कोई सामान लेते हो और उसका बिल वो आपको दे रहे हैं या उसकी रसीद काट के आपको दे रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट है। वैसे अगर कोई शॉपकीपर जो एमआरपी से ज़्यादा चार्ज करता है वो कभी बिल देता ही नहीं, वो कोई भी रिसीट नहीं देता है, तो उस केस में आपको voice recording, video recording as the case में भी जो आपको सूटेबल लगे वो कर लेना है। नंबर टू, अब बात आती है कंप्लेंट फाइल करने की। एविडेंस हमने रिकॉर्ड कर लिया है, जमा कर लिया है, क्योंकि एविडेंस के बिना कोई केस नहीं चलता है। ठीक है, एविडेंस हमारे पास है। अब बात आती है फाइलिंग की। जैसा कि हम सबको पता है कि लॉकडाउन के दौरान हम अपने घर से निकल ही नहीं सकते थे। यहाँ तक कि असेंशियल चीज़ें लेने के लिए भी एक टाइम लिमिट थी कि इस टाइम से लेकर इस टाइम के बीच ही आपको घर से निकलना है, उसके बाद कोई घर से नहीं निकलेगा। तो इस सिचुएशन में काम आती है गवर्नमेंट वेबसाइट जिसका नाम है consumer helpline dot G O V dot in. अगर आपसे किसी शॉपकीपर ने एमआरपी से ज़्यादा चार्ज किया है तो आप डेफिनेटली इस वेबसाइट को विजिट कीजिए। इसका यूआरएल आपको स्क्रीन पर फ्लैश हो जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। वैसे इतना डिफिकल्ट भी नहीं है तो आप इसको याद भी कर सकते हो। इस वेबसाइट पे जाके आपको बेसिक डिटेल्स भरनी है, अपनी इन्फॉर्मेशन, जो प्रोडक्ट आपने लिया है उसकी इन्फॉर्मेशन, और जिससे खरीदा है, जिसने आपके साथ डिफॉल्ट किया है उसकी details. Next method of filing complaint is through helpline number. Helpline number आपको स्क्रीन पर फ्लैश हो जाएगा। अगेन वहां पर आपको कॉल करना है और सेम डिटेल्स बतानी है, अपनी इन्फॉर्मेशन, प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन जो भी आपने लिया है, और डिफॉल्टर की इन्फॉर्मेशन जिससे आपने खरीदा है। लेकिन जो नंबर आपको इस वक्त स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है वो कंज्यूमर हेल्पलाइन नंबर है।
उस नंबर पर आप नेशनल हॉलीडे के दिन कांटेक्ट नहीं कर सकते हो। एंड इस नंबर पर आप साढ़े नौ बजे के बाद एंड शाम को साढ़े पाँच बजे से पहले ही कॉल करके अपनी कंप्लेंट लॉन्च करवा सकते हो। आप कह सकते हो कि ये ऑफिस टाइमिंग है जिस दौरान ये आपकी कंप्लेंट को रिड्रेस करेंगे, कंप्लेंट सुनेंगे, ना उससे पहले सुनेंगे ना उसके बाद में सुनेंगे। और हाँ, कोल्ड ड्रिंक के ऊपर वन रुपीज़ एक्स्ट्रा चार्ज करना कूलिंग के नाम पर illegal है, बिकॉज रिटेलर का मार्जिन ऑलरेडी एमआरपी में इंक्लूडेड होता है। अगर आप चाहें तो इसके अगेंस्ट भी आप कंज्यूमर हेल्पलाइन को कांटेक्ट कर सकते हैं।